और गैस कैसे आप लोग तो आयूस 14.06 का रिलीज कैंडिडेट या तो गोल्डर मास्टर वर्जन आपल ने कल रिलीज कर दिया यह एक फाइनल वर्जन होता है जो आपल पब्लिक में रिलीज होने से कुछ तिनों पहले रिलीज करता है डेफलोपर्स एन बेटा टेस्टर्स क का मेरा आइफोन 12 प्रो मैक्स के उपर एन अपडेट का साइज यूज है बिकॉस आर्ट सी वर्जन में हमेशा हम लोगों को पूरा आइवेस आइफोन को पर फिर से इंस्टॉल होते हुए देखने मिलता है सारी ओस की फाइल्स पूरी तरह से कंप्लिटली ओवर्राइट क आइपल ने कर दिया है रिलीज इस अपडेट में आपल ने मोडम फॉर्मवेर भी अपडेट किया है यहां पर ओल्ड जो मॉडम फॉर्मवेर था वो था 1.71.00 जो न्यू मॉडम फॉर्मवेर है वो है 1.71.01 बिकॉस कुछ लोगों को नेटवर्क में इश्यूस आ रहे थे बेटा 3 में कुछ लोगों को इश्यूस आ रहे थे यहां पर मोडम फॉर्मवेर में अपडेट के है मतलब नेटवर्क के इश्यूस आपके फिक्स हो जाने चाहिए इसके लावा गाइस एपल म्यूजिक के एप्लिकेशन में एपल ने सारे मेजर चेंजिस वगरा किये जहा ने मिलेगा फ्रम अर्ली जून यहां पर एपल का जो लॉस्लेस आडियो फॉर्मेट है वह अविलेबल नहीं होगा एरपोर्ट प्रो या तो एरपोर्ट मैक्स के लिए विकॉस ब्ल्यूतूथ के वाइलेस स्टैंडर्स के हिसाब से वह सपोर्ट नहीं कर पाएंगे काफी स्टैंडर्स आडियो एपल मुजिक के अंदर अविलेबल नहीं होगा एरपोर्ट प्रो या तो मैक्स के लिए भी लेकिन स्पेशल आडियो का जो फीचर है स्पेशल आडियो सपोर्ट विद डॉल्बी एट्मोस आपको देखने मिलेगा सारे एरपोर्ट के उपर यहां प पपडेट के अंदर एपल ने एपल काड फैमिली गा डो का अब पांच लोगों के साथ हैसां यसे हैखने मिलते जैसा के लिमिट वगेऌर होगे होगे, इंडिया के लिए काफी अच्छा फीचर के अंदर जहां पर आपको एक नया उप्शन देखने मिलता है अगर हम लोग जाएंगे lost mode के अंदर and continue पर click करेंगे और यहाँ पर आप लोग चेक आउट कर सकतो आपको एक email address यूज करने का भी option देखने मिलता है instead of phone number इसको मैंने detailed में explain किया है iOS 14.6 के beta 3 वाले वीडियो में and also मेरे add text वाले वीडियो में उसका link आप लोग को description box के अंदर देखने मिल जाएगा तो जाके check out ज़रूर करना किस तरह add text काम करते है इसके लावा guys अगर हम लोग settings में जाएंगे and accessibility पर tap करेंगे and then face ID and attention के अंदर यहाँ पर आपको कुछ नई options देखने मिलते यह option पहले face ID and passcode में था लेगिन Apple ने इसको move कर दिया accessibility में तो कभी अगर आप लोगो जरूत पड़े तो आपको पता हो कहाँ पर आप लोगो check out करने है यह options anyways guys अगर हम लोग bug fixes के बारे में बात करें तो यहाँ पर कफी सारे चीज़े Apple ने fix किये कुछ चीज़ा Apple ने अभी भी fix नहीं की जैसे के बात करते है Apple के release notes के बारे में तो यहाँ पर Apple ने mention किया है that सबसे पहला जो fix Apple ने किया है इस update के अंदर iOS 14.6 के अंदर वो है unlock with Apple watch का जो option है वो सही तरह से काम नहीं करता था जहाँ पर Apple watch पर अगर आप लोग lock iPhone पर क्लिक करते थे उसके बाद आपका iPhone नहीं होता था उसके बाद कुछ और भी Apple ने fix किये जैसे के reminders में appear as blank lines फिर call blocking जो extension है वो settings के अंदर अपीर नहीं होता था इसके लाब वागा इस Bluetooth devices could sometimes disconnect or send audio to a different device during an active call तो यहाँ पर जो Bluetooth devices का जो connection and disconnection का जो issue था वो भी Apple नहीं पर फिक्स कर दिया है and last update में मैं आपनों को बताया था iOS 14.6 के beta 3 में that Apple नहीं पर फिक्स के था iPhone में experienced reduced performance during startup जब आप फोन को start करो गे तब कुछ लोगों वाँ पर डीले फिक्स कर दिया है अगर कुछ और इशुस के बारे में बात करें गाइस जो कि Apple अपने release notes के अंदर mention नहीं किया लेकिन उनको भी improve करने का ट्राय किया है तो फिक्स करने का ट्राय किया है जिसे के हो गया ओवरीटिंग के इशुस होगे या तो बैटरी ड्रीन के इशुस होगे काफी सारा iOS 14.5 के यूजर्स कम्प्लेंट कर रहे थे मुझे काफी सारे कॉमेंट्स आया था iOS 14.5 के ओपर iOS 14.5.1 के ओपर उनको प्रॉपर बैटरी बैक अप देखने नहीं मिला काफी सारे यूजर् तो मैं experience नहीं कर रहा तो face में नहीं कर रहा and overall काफी स्टीबल अपडेट है and जो बेटा यूजर्स है उनका जो रिपोर्ट है उनके साबसे भी काफी जबरदस्त वाला यह update है काफी स्टीबल अपडेट है इस अपडेट के बाद फिक्स हो जाने चाहिए परसनली मेरे आइफोन को बैटरी बैक अप बहुर जबल दस्त देखने मिला था अगर हम लोग जाएंगे सेटिंग्स के अंदर and यहां पर बैटरी में अगर आप लोगो लास्ट टेन डेस का में आपको अपना बैटरी बैक विचिस आइटिंक ग्रेट अगर हम लोग 100% पर क्याकूलेट करेंगे तो अप्रोक्सिमेटली तैन आर्स का स्क्रीन आंप उन सिंगल चाड़्ज अगर इसके पहले के दिन का चेकाउट करेंगे तो अप्रोक्सिमेटली बैटरी यूसेच पर मुझे मिला 6.36 आर्स का स्क् विच इस विचिस आइटिंग रियली रियली ग्रेट अपर विच प्रोक्सिमेटली तैन आप लोग यहां पर चेकाउट कर सकते हो तो इस मोर दन मुझे 10 आर्स का स्क्रीन आंप देखने मिल रहा है 100% चार्जिंग के उपर विच प्रेटी ग्रेट नेटवर्क कनेक्टिव इस विच प्रेट नेट को कुछ नेट थोड़ा इंप्रूफ करने का क्योंकि अभी भी काफी सरे लोग जो ग्रीन टींट का इश्यू फेस कर रहे हो एन इस अपडेट के बाद भी फिक्स नहीं होता तो आपको में फ्यूचर वाल अपडेट के अंदर ग्रीन टीट का जो आपको में फिक्स होते हुए देखने मिल सकता है अभी गाइस आपल पब्लिक के लिए एक्जाक्ली कब रिलीज करेगा तो यहां पे मंडे को रात को 17 अफ में को आपल ने गोल्डन मास्टर वर्चन रिलीज किया मतलब जो रिलीज का तो मुझे एक्सपेक्टेशन है इस के एंड से पहले पहले हम लोगो में भी पब्लिक रिलीज एक्सपेक्ट हम लोगों कर सकते हैं अगर आपका इस बेटा के उपर हो और स्टेबल वर्चन के उपर आना चाहते हो तो यह जो रिलीज कंडिडेट उसको आपको इंस्टॉल करना है और बेटा प्रोफाल आप ल यह वाला अपडेट इंस्टॉर करना है तो मैं बोलूगा कुछ दिन वेड कर लो क्योंकि पब्लिक के लिए यह वाला सेम जो रिलीज कंडिडेट है वो रिलीज होने वाला ही है कुछ दिनों में एंड कैस एपल ने कल रात को दो नए प्राइड वाच बैंड भी लॉंच क करने हैं अगर आप लोग कर सकते हो तो एपल के वेबसाइट के उपर अल्रेड आप जाके इसको एड करके चकाउट कर पाओंगे में भी आपको 25 में से पहले पहले शिपिंग अगर इसका हो जाएगा मुझे अभी आइडिया नहीं कुछ जगाओ पर फिलाल लॉकडाउन चल रहा है कुछ जगाओ पर पार्शल लॉकडाउन चल रहा है तो में भी डिलीवरीज आपके एडिया में होगी या नहीं वह मैं आप लोग को नहीं बता सकता एनिवेज गाइस डैट इस वीडियो उमीद कर तो हम आप लोग आज के वीडियो पसंद आया हो अगर पसंद झाल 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 झाल